आप सबको मेरा नमस्कार। अभी मैं sample question paper class ninth mathematics standard code zero four one term two को सॉल्व करूंगा session two thousand twenty one twenty two के लिए। तो बच्चों इसमें देखिए जो टाइम है टू our का है और जो मैक्सिमम मार्क्स हैं फोर्टी हैं। चलिए इंस्ट्रक्शंस को पढ़ते हैं। तो इसमें देखिए टोटल जो क्वेश्चंस हैं वो फोर्टीन हैं और तीन सेक्शन में डिवाइडेड हैं ए बी सी में। सारे क्वेश्चंस कंपलसरी हैं, कोई भी आपको छोड़ना नहीं है। सेक्शन ए में सिक्स क्वेश्चंस है टू मार्क्स के। इसमें इंटरनल चॉइस है दो क्वेश्चंस में, मतलब इंटरनल चॉइस का मतलब है कि एक क्वेश्चन रहेगा, जैसे फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है उसमें दो क्वेश्चन है, इसमें से एक आपको करना है। क्वेश्चन फोर सेक्शन बी है जिसमें फोर क्वेश्चंस हैं तीन मार्क्स के, और इसमें इंटरनल चॉइस जो है ना एक ही क्वेश्चन पे है। और सेक्शन सी जो है उसमें चार क्वेश्चंस हैं फोर मार्क्स के, इसमें एक क्वेश्चन में इंटरनल चॉइस है और इसमें दो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस हैं। सेक्शन ए का क्वेश्चन वन है कि find the remainder when the polynomials p x equal to x to the power four plus two x cube minus three x square plus x minus one is divided by g x equal to x minus two. अब देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में मैंने यहाँ पे जो पॉलिनोमियल है पी एक्स उसको लिखा हुआ है। उसके बाद हम लोग को डिवीजन का साइन लिखना है और जो डिवाइजर है ना उसको यहाँ पे लिखना है एक्स माइनस टू को। सबसे पहले क्या करेंगे, एक्स का पावर फोर को यहाँ डिवाइड करेंगे एक्स से। तो जब डिवाइड करेंगे तो ये एक्स का power four minus one x का पावर थ्री हो जाएगा। और इसी को हम सबसे पहले यहाँ पे क्यूसेंट में लिखेंगे एक्स का पावर थ्री करके, फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे मिलेगा एक्स का power four minus two x cube. अब इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो एक्स का पावर फोर एक्स का पावर फोर खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए टू टू फोर हो गया तो फोर एक्स का पावर थ्री हो गया। फिर यहाँ को नीचे उतारेंगे माइनस थ्री एक्स स्क्वायर को यहाँ पे नीचे उतार दिए। फिर क्या करेंगे कि फोर एक्स का पावर थ्री को डिवाइड करेंगे किससे, हम लोग डिवाइड करेंगे इसको एक्स से, ठीक है। तो एक्स से सब डिवाइड करेंगे क्योंकि यहाँ पे एक्स है जो डिवाइजर है उसका फर्स्ट टर्म जो है, तो हमको क्या मिलेगा यहाँ पे फोर एक्स स्क्वायर मिलेगा। फिर फोर फोर एक्स स्क्वायर को यहाँ पे प्लस करके क्यूसेंट में लिखेंगे। फिर फोर एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई करेंगे एक्स माइनस टू से, यहाँ पे मिलेगा four x cube minus eight x square क्योंकि फोर टू जा एट होगा। फिर इसको सॉल्व करेंगे तो four x cube four x cube cut गया। यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो minus three x square plus eight x square, यहाँ पे मिलेगा हम लोगों को फाइव एक्स स्क्वायर। फिर एक यहाँ पे जो एक्स है ना नीचे उतर आएगा यहाँ पे, तो five x square plus x. फिर क्या करेंगे अगले स्टेप में कि जो फाइव एक्स स्क्वायर है उसको एक्स से डिवाइड करेंगे, तो डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे फाइव एक्स आया, इसको यहाँ पे क्यूसेंट में लिखेंगे फाइव एक्स करके। फिर फाइव एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे एक्स माइनस टू से, तो ये हो जाएगा five x square minus ten x. फिर इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे फाइव एक्स स्क्वायर और फाइव एक्स स्क्वायर कट गया। यहाँ पे मिला हम लोगों को minus ten x plus ten x हो जाएगा तो ten x plus x eleven x, और यहाँ पे माइनस वन नीचे आ जाएगा तो माइनस वन।
फिर यहाँ पे इलेवन एक्स को डिवाइड करेंगे एक्स से, तो इलेवन एक्स को जब एक्स से डिवाइड करेंगे तो हमको इलेवन मिलेगा, तो यहाँ पे प्लस इलेवन कर देंगे क्यूसेंट में और मल्टीप्लाई करेंगे डिवाइजर एक्स माइनस टू से, तो यहाँ पे होगा eleven x minus twenty two. इसको सॉल्व करेंगे तो हमको रिमाइंडर मिलेगा ट्वेंटी वन, जो क्वेश्चन में पूछा है। सो रिमाइंडर is twenty one, तो इसका रिमाइंडर कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन। क्वेश्चन वन का आर है, if x minus a is a factor of x cube minus x square plus two x plus a minus one, find the value of a. तो इसमें बोल रहा है कि एक्स माइनस ए एक फैक्टर है, जो पॉलिनोमियल यहाँ पे दिया हुआ है x cube minus x square plus two x plus a minus one का, तो हमको वैल्यू फाइंड आउट करना है एक्स का। अब क्वेश्चन वन के आर को सॉल्व करते समय हम लोग को ध्यान देना है कि यहाँ पे बोला है कि ये जो पॉलिनोमियल है x cube minus x square plus two x plus a minus one, इसका फैक्टर एक्स माइनस ए, मतलब ये जो पॉलिनोमियल पे अगर एक्स की जगह हम लोग ए पुट करें तो इसको सेटिस्फाइड करेगा या इसका वैल्यू जीरो आएगा। तो यहाँ पे मैंने लिखा है इसीलिए कि let P x equal to x cube minus x square plus two x plus a minus one and it is given that x minus a is a factor of the polynomial. इसका मतलब क्या होगा कि x minus a equal to zero, so that x equal to a, so P a equal to zero, मतलब पी ए की जगह में एक्स की जगह में ए पुट करेंगे तो वैल्यू जीरो मिलेगा। तो यहाँ पे एक्स की जगह हमने ए पुट किया तो यहाँ पे ए क्यूब हो गया minus a into a square plus two into a plus a minus one equal to zero. अब ये हो जाएगा a cube minus a cube, है ना, a square into a a cube हो गया, plus two a two into a two a plus a minus one equal to zero. इसको सॉल्व करेंगे तो a cube a cube cancel और two a plus a three a, three a minus one equal to zero, तो three a equal to one, तो a equal to one by three, है ना। तो यही इसका आंसर है। यहाँ पे वैल्यू क्या मिल गया हम लोगों को वन बाई थ्री। तो यहाँ पे लिख सकते हैं value of a equal to one by three, answer है। क्वेश्चन टू है factorise twenty five by four x square minus y square by nine. तो ये फैक्टराइजेशन से क्वेश्चन है। क्वेश्चन टू जो है ना वो फैक्टराइज करना है इसमें। तो यहाँ पे देखिए एक आइडेंटिटी है a square minus b square twenty five x square divided by four minus y square by nine. इसको लिख सकते हैं हम लोग फाइव एक्स बाई टू का whole square minus y by three का होल स्क्वायर। इसको अगर सॉल्व करेंगे तो a minus b a plus b होगा, तो five x by two minus y by three और five x by two plus y by three. तो इसका जो फैक्टराइजेशन होगा यही होगा कि five x by two minus y by three और five x by two plus y by three. Question third है prove that the diagonals of a rhombus bisect each other at right angles. इसमें हमको प्रूव करना है कि जो रोम्बस होता है उसके जो डायगोनल होते हैं एक दूसरे को राइट एंगल में बाइसेक्ट करते हैं। क्वेश्चन थ्री में सबसे पहले हम लोगों को एक रोम्बस ड्रा करना है। तो यहाँ पे मैंने एक रोम्बस ड्रा किया है ए बी सी डी।
और ए बी सी डी के जो डायगोनल्स हैं ए सी और बी डी हैं जो एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहे हैं वो पे। तो यहाँ पे देखिए गिवन क्या है कि ए बी सी डी जो रोम्बस, ए बी सी डी एक रोम्बस है दिया हुआ है। प्रूफ क्या करना है कि diagonals bisect at ninety degree, कि डायगोनल्स एक दूसरे को नाइन्टी डिग्री पे बाइसेक्ट कर रहे हैं, इसको प्रूफ करना है। प्रूफ में जाएंगे तो in triangle A O D and triangle C O D, ये जो ट्रायंगल ए ओ डी है और ट्रायंगल सी ओ डी है इसमें A O equal to O C, A O और ओ सी बराबर है। इसका रीजन क्या है कि rhombus is a parallelogram, rhombus एक पैरेललोग्राम होता है, इसके सामने के साइड जो है ना पैरेलल होते हैं। And in a parallelogram diagonals bisect each other, और एक पैरेललोग्राम में जो डायगोनल होते हैं ना वो एक दूसरे को बराबर बाइसेक्ट करते हैं। उसके बाद देखिए इसके बाद है क्या, O D equal to O D, इन दोनों ट्रायंगल में ओ डी कॉमन है, और A D equal to D C है ना, ए डी और डी सी दिया हुआ है क्योंकि ये साइड्स हैं रोम्बस के और रोम्बस के सारे साइड जो है ना बराबर होते हैं, इसीलिए दोनों ट्रायंगल क्या हुए, कॉन्ग्रुएंट हो गए। तो triangle A O D congruent triangle C O D. Rule क्या है, साइड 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 रूल है by S S S rule. इससे क्या मिला हम लोगों को कि ये जो दोनों एंगल हैं, एंगल ए ओ डी और एंगल सी ओ डी, ये दोनों इक्वल हो गए। Angle A O D equal to angle C O D by C P C T. जब इसको ऐड करेंगे तो angle A O D plus angle C O D equal to one eighty degree linear pair से, और हमको मालूम है दोनों इक्वल हैं, तो यहाँ पे angle A O D plus angle A O D equal to one eighty degree है ना, क्योंकि दोनों इक्वल हैं, तो two angle A O D equal to one eighty degree, so that angle A O D equal to one eighty by two equal to ninety degree, hence proved. जिससे प्रूव हो गया क्या कि जो डायगोनल्स होते हैं रोम्बस के वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं राइट एंगल पे, क्योंकि एंगल ए ओ डी हमको नाइन्टी डिग्री मिला। क्वेश्चन फोर है, find the length of a chord which is at a distance of eight centimetre from the centre of a circle of radius seventeen centimetre. तो एक सर्कल है जिसका रेडियस जो है ना सेवनटीन सेंटीमीटर है, तो उसमें एक कॉर्ड के लेंथ को हमको फाइंड आउट करना है जिसका डिस्टेंस जो है ना सेंटर से वो एट सेंटीमीटर है। अब देखिए क्वेश्चन फोर को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले एक सर्कल ड्रा कर लेंगे। सर्कल यहाँ पे मैंने ड्रा किया है, इसका सेंटर वो है, और जो कॉर्ड ए बोल रहा है वो कॉर्ड ए बी है, और इस कॉर्ड का सेंटर से डिस्टेंस जो है ना एट सेंटीमीटर है, और इसका रेडियस जो है जो सर्कल है वो वो ये दिया हुआ है यहाँ पे सेवनटीन सेंटीमीटर। तो यहाँ पे सॉल्यूशन में कैसे लिखेंगे, let A be a chord of a circle with centre O and radius seventeen centimetre. A B जो है ना एक कॉर्ड एक सर्कल का जिसका सेंटर ओ है और रेडियस सेवनटीन सेंटीमीटर है। Draw O L perpendicular A B, O L perpendicular A B draw करेंगे, फिर ज्वाइन ओ ए, ओ ए को ज्वाइन करेंगे। अब देखिए ट्रायंगल मिल गया ओ एल हमको या ओ एल ए। अब उसके बाद देखिए then O L equal to eight centimetre, यहाँ पे ओ एल क्या है एट सेंटीमीटर है और O A equal to seventeen centimetre है। चूँकि ये जो ट्रायंगल है O L A right angle triangle है, तो इससे हमको पाइथागोरस थ्योरम से क्या मिल जाएगा, ओ ए का square equal to O L square plus A L square, hypotenuse square equal to base square plus perpendicular square. अब एल स्क्वायर हमको फाइंड आउट करना है, एल का वैल्यू, तो एल स्क्वायर लेंगे तो ओ एल को ट्रांसफ़र कर देंगे उधर, तो O A square minus O L square equal to seventeen square minus eight square, और ये सब सेंटीमीटर में है। आगे जाके हम लोग सॉल्व करेंगे, यहाँ पे मैंने डिटेल में सॉल्व किया हुआ है। तो हम लोगों को क्या मिलेगा, A L equal to fifteen centimetre, ठीक है। अब आगे देखिए, since the perpendicular from the centre of a circle to a chord bisect the chord. तो मान लीजिए किसी सर्कल के सेंटर से एक परपेंडिकुलर खींचा जा रहा है किसी कॉर्ड के ऊपर, तो कॉर्ड को दो बराबर भागों में बांटता है, मतलब ए एल इक्वल टू यहाँ पे एल बी होगा। तो इसका मतलब क्या होगा कि A B equal to two into L, A B जो है ना एल का दोगुना होगा, तो two into fifteen equal to thirty centimetre. So length of a chord equal to thirty centimetre. तो जो लेंथ है कॉर्ड का वो कितना है, थर्टी सेंटीमीटर है। यही इसका आंसर होगा। क्वेश्चन फाइव है, construct a triangle whose sides are three point six centimetre, three centimetre and four point eight centimetre, bisect the smallest angle. तो हमको एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करना है जिसके साइड यहाँ पे दिए हुए हैं three point six centimetre, three centimetre and four point eight centimetre, और जो स्मॉलेस्ट एंगल है जो ट्रायंगल बनेगा उसका, उसको बाइसेक्ट करना है। अब क्वेश्चन फाइव को सॉल्व कैसे करेंगे, देखिए according to the given details, जो डिटेल्स हमको मिला हुआ है वो क्या है, we have to construct a triangle whose sides are three point six centimetre, three centimetre and four point eight centimetre. कि हमको एक ऐसा ट्रायंगल बनाना है जिसके साइड से जो है थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर है, थ्री सेंटीमीटर है और फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर है। उसके बाद देखिए, and to bisect the smallest angle and measure each part, और स्मॉलेस्ट एंगल को बाइसेक्ट करना है और हर पार्ट को मेजर करना है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग ए बी कंस्ट्रक्ट करेंगे फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर, ठीक है ना। तो यहाँ से फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर का ये ए बी हो गया। अब ए से थ्री सेंटीमीटर नाप के हम लोग एक आर काटेंगे, आर का काटेंगे, ठीक है। तो देखिए थ्री सेंटीमीटर हो गया और यहाँ से हमको एक आर का काटना है। देखिए मैंने एक आर का काट लिया। अब बी से सिमिलरली हमको थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर का एक आर का काटना है जो कि प्रीवियस आर्क को इंटरसेक्ट करे, ठीक है। तो देखिए बी से एक आर का काटा मैंने, ये हो गया थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर का। तो ये अपने को पॉइंट क्या मिला यहाँ पे, ये मिला सी पॉइंट, ठीक है। अब इसको हम लोग को मिला देना है बिल्कुल ऐसा। ये देखिए तो ये क्या हो गया, ये हमने लिया है A B four point eight centimetre, हमने बी सी लिया है थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर और ये जो है ना ए सी वो थ्री सेंटीमीटर है। तो ये जो बड़े साइड होते हैं ना उसका एंगल जो है सबसे छोटा होता है ना, इसको मेजर करेंगे तो ये वाला एंगल सबसे छोटा होगा। अब इसको हम लोग को बाइसेक्ट करना है। तो बाइसेक्ट करने का क्या रूल है कि सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे एक बड़ा सा हम लोग एंगल ले लेंगे ऐसा, ठीक है। और ये जो एंगल हमने लिया हुआ है उसके फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा इधर एक आर्क काट लेंगे ऐसा। सिमिलरली आर्क काटेंगे हम लोग वापस दूसरे पॉइंट से, ये ऐसा। देखिए अब यहाँ पे देखिए दोनों आर्क जो है एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर चुके हैं। फिर बी से हम लोग यहाँ पे लेते हुए एक लाइन ड्रा कर देंगे, ठीक है। तो ये जो सबसे छोटा एंगल है उसका यहाँ पे बाइसेक्शन हो गया। अब इसके बाद देखिए स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिखेंगे। तो सबसे पहला है draw line A B equal to four point eight centimetre. हमने एक ला एक ड्रा किया है line A B four point eight centimetre. दूसरा जो है now radius of three centimetre, एक रेडियस लेंगे थ्री सेंटीमीटर का जैसे कि हमने लिया हुआ है, एंड सेंटर ए, और सेंटर ए से फिर ड्रा करेंगे एक आर्क को जो मैंने किया हुआ है आपने देखा है। फिर थर्ड में लिखेंगे again with radius of three point six centimetre, फिर से जो रेडियस लेंगे थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर का और सेंटर होगा बी जो हमने किया है। एक और आर्क काटेंगे हम लोग जो कि प्रीवियस आर्क को इंटरसेक्ट करेगा सी पे। उसके बाद फोर्थ नंबर में join C and C B, और ज्वाइन कर देंगे सी और सी बी को जो हमने किया है, तो we get the required triangle A B C, जिससे हमको जो चाहिए ट्रायंगल ए बी सी वो मिल जाएगा। क्वेश्चन सिक्स है the diameter of a roller one twenty centimetre long is eighty four centimetre. एक रोलर का डायमीटर जो कि वन ट्वेंटी सेंटीमीटर लॉन्ग है वो एट्टी फोर सेंटीमीटर है। If it takes five hundred complete revolutions to level a playground, find the cost of levelling it at rupees five per square metre. तो मान लीजिए ये पाँच सौ कंप्लीट रिवॉल्यूशन करता है या पाँच सौ बार घूमता है, तो एक प्लेग्राउंड के लेवल एक प्लेग्राउंड को लेवल करने के लिए तो हम लोगों को जो लेवलिंग का कास्ट है या समतल करने का जो कास्ट है जो यहाँ पे दिया हुआ है rupees five per square metre, उसको फाइंड आउट करना है। क्वेश्चन सिक्स में जो दिया है एक रोलर है जिसका जो लेंथ है ना वन ट्वेंटी सेंटीमीटर है। अगर इसको हम लोग सिलेंडर माने तो इसका हाइट एज जो है वन ट्वेंटी सेंटीमीटर होगा। इसका जो डायमीटर एट्टी फोर सेंटीमीटर है तो रेडियस फोर्टी टू सेंटीमीटर होगा और ये फाइव हंड्रेड कंप्लीट रिवोल्यूशन करता है। और जो यहाँ पे लेबलिंग का कास्ट दिया हुआ है rupees five per square metre. तो देखिए सबको मैंने यहाँ पे लिख लिया है, आपको भी क्वेश्चन में पहले सब चीज़ जो दिया है उसको लिखना है गिवन करके। Height of the cylinder roller equal H equal to one twenty centimetre, अगर मीटर में कन्वर्ट करें तो one twenty by hundred metre. Diameter of roller D equal to eighty four centimetre, so radius R equal to eighty four by two equal to forty two centimetre equal to forty two by hundred metre. अब area covered in one revolution by the roller, अगर एक बार रोलर घूमता है, जैसे मेरा पेन एक रोलर है, एक बार घूमेगा तो ये curved surface area of roller होगा, उतने के बराबर का एरिया ये कवर करेगा, जो कि होता है two pi r h. And area covered in five hundred revolutions, अगर ये फाइव हंड्रेड रोटेट करता है तो कितना एरिया कवर होगा, five hundred into two pi r h. अब उसके बाद देखिए and cost of levelling it at rupees five per metre square. अगर इसको कास्ट ऑफ लेवलिंग निकालें तो ये जो फाइव हंड्रेड रिवोल्यूशन है उससे जो कवर एरिया हो रहा है उसको मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से, तो five hundred into five into two pi r h. अब यहाँ पे आर और एच का वैल्यू डालेंगे तो five hundred into five into two into twenty two by seven, pi का वैल्यू जो होता है ट्वेंटी टू बाई सेवन होता है, into forty two into one twenty और divided by hundred into hundred metre में कन्वर्ट करने के लिए। तो लास्ट में हम जब सॉल्व करेंगे तो हमको मिल जाएगा rupees seven hundred seven thousand nine hundred twenty, है ना। So cost of levelling equal to rupees seven thousand nine hundred twenty, यही क्या होगा इसका आंसर होगा। सेक्शन बी में क्वेश्चन नंबर सेवन है कि prove that the line segment joining the mid points of any two sides of a triangle is parallel to the third side and equal to half of it. तो हमको इसमें प्रूव करना है कि कोई ट्रायंगल है जिसके टू साइड्स के मिड पॉइंट को एक लाइन सेगमेंट जो है ना ज्वाइन कर रहा है, तो जो है थर्ड साइड है ट्रायंगल के उसके पैरेलल होगा, साथ ही साथ उसके हाफ के इक्वल होगा। देखिए इसमें गिवन क्या है, ए बी सी जो ट्रायंगल, ए बी सी एक ट्रायंगल है where E and F are mid points of A B and A C respectively. E और एफ जो है ना मिड पॉइंट है, जो साइड ए बी है और साइड ए सी है। हमको प्रूफ क्या करना है कि जो ई एफ है वो पैरेलल है किसके, बी सी के, E F parallel B C. Second proof करना है कि ई एफ जो है ना वो साइड बी सी का हाफ है, E F equal to half B C. इसमें हम लोग कंस्ट्रक्शन करेंगे through C, draw line segment parallel to A B. C से होते हुए एक लाइन सेगमेंट हमको ड्रा करना है, जो यहाँ पे मैंने किया हुआ है, जो पैरेलल होगा किसके, ए बी के, इसके पैरेलल होगा। एंड एक्सटेंड ई एफ, और ई एफ को आगे बढ़ाना है, और ये जो लाइन सेगमेंट हमने ड्रा किया है उसमें जाके जो ई एफ है ना वो डी पे मिल रहा है, to meet this line at D. ठीक है, इसके आगे देखिए जो प्रूफ करना है हमने डिस्कस कर लिया है कि since A B parallel C D, यहाँ पे ए बी जो है ना, ये वाला ए बी वो किसके पैरेलल है, सी डी के, है ना। एक डायग्राम मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है, उससे देख लेते हैं। तो ये जो ए बी है वो पैरेलल है किसके, सी डी के, और ये जो ई डी है यहाँ पे क्या है, ट्रांसवर्सल है, मतलब दो पैरेलल लाइन को ये काट रहा है। तो उसके कारण क्या होगा, ये वाला जो एंगल है, angle C D F equal होगा एंगल ए ई एफ के, ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल होगा, जिसको यहाँ पे मैंने लिखा है कि angle A E F parallel angle C D F alternate angles, ये इक्वेशन वन दे दीजिए। अब ये दोनों ट्रायंगल में देखिए, in triangle A E F and triangle C D F, triangle A E F में और ट्रायंगल सी डी एफ में ये जो एंगल हैं, angle A E F equal to angle C D F है ना, इक्वल हो गए क्योंकि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हैं, फ्रॉम वन लिख देंगे इसको। दूसरा जो एंगल है ए एफ ई इक्वल हो जाएगा एंगल सी एफ डी के, ये दोनों वर्टिकली अपोजिट एंगल हैं। उसके बाद देखिए ए एफ, ये जो ए एफ साइड है वो बराबर होगा एफ सी के या सी एफ के, A F equal to C F, क्योंकि एफ जो है ना मिड पॉइंट है किसका, साइड ए सी का, as F is mid point of A C. अब उसके कारण क्या हो गया कि दोनों ट्रायंगल जो है ना, triangle A E F congruent हो गया ट्रायंगल सी डी एफ के। रूल क्या है, एंगल एंगल साइड रूल से। अब मान लीजिए दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए तो क्या क्या इसमें और इक्वल हो जाएगा, ई ए जो है, ई और ए इक्वल हो जाएगा किसके, डी सी के, corresponding part of congruent triangle से। साथ ही साथ यहाँ पे देखिए ई एफ भी इक्वल हो जाएगा एफ डी के, तो एफ जो है ना मिड पॉइंट ए सी का भी होगा और लाइन सेगमेंट ई डी का भी होगा, इसको आगे जाके यूज करेंगे हम लोग। अब यहाँ पे देखिए ई ए जो है ना इक्वल है किसके, ई बी के, ई ए इक्वल है ई बी के क्योंकि ई मिड पॉइंट है ए बी का, तो हम इसको रिप्लेस करेंगे तो E B equal to D C हो जाएगा, तो ई बी जो है ना वो डी सी के इक्वल हो गया। अब इसमें क्या है कि now E B C D, जो ई बी सी डी है उसमें हम लोगों को क्या मिला कि ई बी पैरेलल है डी सी के, ई बी पैरेलल हो गया डी सी के और ई बी बराबर भी है डी सी के। मतलब क्या हो गया कि जो ई बी सी डी है वो पैरेललोग्राम है, है ना। इसका रूल क्या होता है पैरेललोग्राम का कि thus one pair of opposite sides is equal to equal and parallel, hence E B C D is a parallelogram. इस तरह से समझ में आ गया आप लोगों को। अब जब ये पैरेललोग्राम है तो इसमें क्या होगा, since opposite sides of a parallelogram are parallel, तो इसके अपोजिट साइड्स जो है ना पैरेलल होते हैं। इसका मतलब क्या होगा कि E D parallel B C, जो ई डी है वो पैरेलल होगा बी सी का, है ना। मान लीजिए ई बी पैरेलल है सी डी का तो ई डी भी पैरेलल होगा बी सी का। अब जब ई डी पैरेलल है बी सी का तो ई एफ जो कि ई डी का हाफ है वो भी पैरेलल होगा बी सी का, है ना। तो इसी को यहाँ पे लिख दिए हैं कि E D parallel B C So that E F parallel B C, hence proved. तो इसका जो पहला पार्ट है वो प्रूव हो गया। अब इसका दूसरा पार्ट देखते हैं। अब देखिए E B C D जो पैरेललोग्राम, E B C D एक पैरेललोग्राम है, तो ई डी पैरेलल होगा बी सी का और ई एफ पैरेलल है बी सी का, इसको हम प्रूव कर चुके हैं। अब इसमें देखिए ई डी जो ई डी है वो किसके इक्वल होगा, बी सी का। इसका रीजन क्या है, इसका रीजन है कि A B C E B C D is a parallelogram, so its opposite sides are equal. E B C D जो है ना एक पैरेललोग्राम है तो उसके अपोजिट साइड इक्वल होते हैं। अब मान लीजिए ई डी इक्वल हो गया बी सी का, तो इसका हाफ भी इक्वल होगा, तो half E D equal to half B C. अब हाफ ई डी किसकी इक्वल है, ई एफ की इक्वल है, हम प्रूव कर चुके हैं, तो E F equal to half B C है ना, क्योंकि half E D equal to E F. तो जो सेकंड पार्ट है वो भी इसका प्रूफ हो गया, हेंस प्रूव्ड। सेकंड पार्ट क्या था, ये जो साइड ई एफ है ना वो हाफ होगा किसका, बी सी का, ठीक है। तो आशा करता हूँ क्वेश्चन काफ़ी अच्छे से आप लोगों को समझ में आ गया होगा।
क्वेश्चन एट है, in the given figure A B is a diameter of the circle with centre O. नीचे में एक फिगर दिया हुआ है जिसमें ए बी एक डायमीटर है एक सर्कल का जिसका सेंटर ओ है। A C and B D produced meet at E and angle C O D equal to forty degree, calculate angle C E D. इसमें ए सी और बी डी को आगे बढ़ा के मिलाया गया है ई पे और एंगल सी ओ डी यहाँ पे फोर्टी डिग्री है, तो हमको एंगल सी ई डी को फाइंड आउट करना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये जो एंगल दिया हुआ है यहाँ पे ये फोर्टी डिग्री दिया हुआ है और हमको इस एंगल को फाइंड आउट करना है।
क्वेश्चन एट दिखने में काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन है बहुत इजी। इसमें दो थ्योरम आपको बहुत अच्छे से समझना है। इसमें थ्योरम एक है कि the angle subtended by an arc of a circle at its centre is twice the angle it subtends anywhere on the circle circumference. तो मान लीजिए सर्कल में किसी आर्क से हम सेंटर पे कोई एंगल सबटेंड कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे आर्क सी डी है, इस एंगल सबटेंड कर रहे हैं सी ओ डी। तो मान लीजिए यही जो आर्क है सर्कल के किसी दूसरे पॉइंट पे जो कि सर्कमफेरेंस पे होगा, अगर एंगल सबटेंड करता है तो सेंटर के एंगल का हाफ होगा। ये थ्योरम हमने अच्छे से समझा है, उसको यहाँ पे यूज करेंगे। सेकेंड इसमें है कि जो एंगल होता है सेमी सर्कल का, जैसे यहाँ पे देखिए ए बी डायमीटर है, तो ए बी जो एंगल सबटेंड करेगा वो हमेशा क्या होगा, नाइन्टी डिग्री होगा या परपेंडिकुलर होगा, है ना। ये दो थ्योरम इसको हम यूज करेंगे यहाँ पे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें गिवन क्या है, angle C O D equal to forty degree है, हमको फाइंड आउट करना है एंगल सी ई डी, इस एंगल को हमको फाइंड आउट करना है। अब जैसे मैंने बताया वही है एंगल सी बी डी, ये जो एंगल सी बी डी है equal to half C O D equal to twenty degree. Reason वही है, the angle subtended by an arc of a circle at its centre is twice the angle it subtends anywhere on the circle circumference.
अब उसके बाद ये जो ट्रायंगल जैसे मैंने बताया राइट ट्रायंगल होगा, कौन सा triangle, E C B, E C B, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, एंगल बी सी ई, जो एंगल बी सी है plus angle C B D है प्लस एंगल सी ई डी है, माने ये तीनों एंगल इस ट्रायंगल के equal to one eighty degree, angle sum property of a triangle. और ये जो एंगल है ई सी बी ये नाइन्टी डिग्री क्यों हो रहा है, जैसे मैंने बताया कि एंगल ए सी बी ये वाला एंगल नाइन्टी डिग्री है, angle in a semi circle, semi circle का एंगल है, तो ये दोनों एंगल लीनियर पेयर बनाते हैं। तो angle A C B plus angle B C equal to one eighty degree linear pair से, ए सी बी नाइन्टी डिग्री है तो बी सी ई भी नाइन्टी हो जाएगा, क्योंकि one eighty minus ninety ninety, ठीक है। ये समझ में आ गया ये वाला जो एंगल राइट एंगल क्यों हुआ। उसके बाद देखिए यहाँ पे ऐड करेंगे तो जो एंगल सी बी डी है वो ट्वेंटी डिग्री है, हमने निकाल लिया है, तो ninety plus twenty plus angle C D equal to one eighty degree. जब इसको ट्रांसफर करेंगे हम लोग तो ये हो जाएगा one eighty minus one hundred ten equal to seventy degree. तो इसका आंसर क्या आ गया, angle C E D equal to seventy degree. तो बच्चों इस क्वेश्चन को बहुत ध्यान से आप लोग समझ लीजिएगा, इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है और आएगा तो आपको बहुत हार्ड जाने वाला है, क्योंकि देखने में मैंने सॉल्व किया है तो ईजी लग रहा है, लेकिन इतना ईजी क्वेश्चन है नहीं है।
क्वेश्चन नाइन है, in the given figure A B C D is a cyclic quadrilateral. यहाँ पे नीचे में एक फिगर अभी आपको दिखाऊंगा मैं, जो कि एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का है। In which angle A equal to two x plus four degree, angle B equal to x plus ten degree, angle C equal to four y minus four degree and angle D equal to five y plus five degree. Find the values of x and y. इसमें एक्स वाई की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। Hence find the measure of each angle. उसके बाद जो एंगल हैं ए बी सी और डी, उस सब के मेजरमेंट को फाइंड आउट करना है। तो देख लीजिए यहाँ पे फिगर में किस प्रकार से है। यहाँ पे ए का जो एंगल है two x plus four degree है, बी जो है वो एक्स प्लस टेन डिग्री है, C four y minus four degree है और डी जो है ना five y plus five degree है।
बच्चों क्वेश्चन नाइन का जो सॉल्यूशन है ना वो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के एक प्रॉपर्टी पे डिपेंड करता है कि किसी साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के जो अपोजिट एंगल होते हैं, जैसे इसमें एंगल ए और एंगल सी है, एंगल बी और एंगल डी है, इनका जो सम है ना वन एट्टी डिग्री होता है। तो यहाँ पे गिवन क्या है, angle A equal to two x plus four degree, angle B equal to x plus ten degree और angle C equal to four y minus four degree और angle D equal to five y plus five degree. तो उस प्रॉपर्टी को यूज करेंगे। So in a cyclic quadrilateral angle B plus angle D equal to one hundred eighty degree, angle A plus angle C equal to one hundred eighty degree और इसका रीजन क्या है, the sum of either pair of opposite angles is one eighty degree. अब इसमें जब वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ पे देखिए x plus ten plus five y plus five equal to one hundred eighty degree, तो इसको सॉल्व करेंगे तो x plus five y equal to one hundred eighty minus fifteen equal to one hundred sixty five degree. तो इक्वेशन वन मिल गया हम लोगों को। सेकेंड में वैल्यू पुट करेंगे angle A plus angle C का, तो two x plus four plus four y minus four equal to one hundred eighty. तो यहाँ पे plus four minus four cancel हो गया, तो क्या मिला अपने को two x plus four y equal to one hundred eighty. इसमें टू कॉमन निकाले हम लोग, तो x plus two y equal to one eighty by two equal to ninety. अब इसमें क्या करेंगे, subtracting equation two from equation one. Equation two को इक्वेशन वन से हम लोग सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो यहाँ पे देखिए एक्स प्लस फाइव वाई जो इक्वेशन वन में है minus x minus two y जो इक्वेशन टू का है equal to one sixty five minus ninety. तो one sixty five minus ninety seventy five होता है, यहाँ से एक्स एक्स कैंसिल आउट हो गया, तो three y equal to seventy five, तो y equal to seventy five by three equal to twenty five. तो यहाँ पे देखिए वाई का वैल्यू अपने को क्या मिला ट्वेंटी फाइव। अब वाई के वैल्यू को पुट करेंगे, putting y equal to twenty five in equation two, equation two में तो ये हो जाएगा x plus two into twenty five equal to ninety, तो x equal to ninety minus fifty equal to forty. ठीक, तो देखिए यहाँ पे x और y का हम लोगों को वैल्यू मिला, ये भी क्वेश्चन में पूछा हुआ है, तो इसको अलग से लिखिएगा यहाँ पे कि x equal to forty and y equal to twenty five, ये एक आंसर है। अब सेकेंड पोर्शन में चलते हैं क्वेश्चन में कि सारे के सारे एंगल के वैल्यू को पूछा है, तो a equal to है टू एक्स प्लस फोर, तो यहाँ पे x का वैल्यू फोर्टी डालेंगे तो two into forty plus four, इसको सॉल्व करेंगे तो फोर्टी टू जा एट्टी और फोर एट्टी फोर। बी में जाएंगे तो एक्स प्लस टेन, तो forty plus ten equal to fifty. C में जाएंगे तो फोर वाई माइनस फोर, तो four into twenty five minus four equal to hundred minus four equal to ninety six degree. और डी में जाएंगे तो फाइव वाई प्लस फाइव, तो five into twenty five plus five, तो ट्वेंटी फाइव फाइव जब one hundred twenty five plus five one thirty. तो देखिए चारों वैल्यू मिल गए एंगल के हम लोग को। अब इसको चेक कर सकते हैं, इसका सम जो है ना थ्री सिक्सटी आना चाहिए, क्योंकि sum of all angle of quadrilateral three sixty होता है। तो A plus B plus C plus D, तो eighty four plus fifty plus ninety six plus one thirty equal to कितना हो गया थ्री हंड्रेड सिक्सटी। मतलब हम लोग का आंसर जो है बिल्कुल सही है।
क्वेश्चन टेन है, a right circular cone is three point six centimetre high and the radius of its base is one point six centimetre. तो देखिए एक राइट सर्कुलर कोन है जिसका हाइट जो है थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर है और रेडियस उसके बेस का वन पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर है। It is melted and recast into a right circular cone, और वापस इसको मेल्ट करके रिकास्ट किया जाता है सेम उसी टाइप के शेप में, मतलब राइट सर्कुलर कोन में, having base radius one point two centimetre, और जिसका बेस रेडियस जो है ना वन पॉइंट टू सेंटीमीटर है। फाइंड इट्स हाइट, तो इसके हाइट को हम लोगों को फाइंड आउट करना है।
देखिए क्वेश्चन टेन में दो कोन है, एक कोन पहले वाला है और एक कोन बाद वाला है।
तो दोनों के लिए हम लोग पहले जो जितने पैरामीटर हैं उसको लिख लेंगे, जैसे कि रेडियस है, हाइट है। तो देखिए कैसे लिखेंगे कि let height of cone which is given is, जो कोन पहले दिया हुआ है एच वन है उसका height, and radius equal to R one and volume equal to V one. तो तीन चीज़ हमने पहले वाले कोन का मान लिया है, हाइट एच वन है, रेडियस are one है और वॉल्यूम जो है ना वो we one है। And after melting new cone's radius, melt होने के बाद जो नया कोन बन रहा है राइट सर्कुलर कोन, उसका रेडियस are to मान रहे हैं and height equal to H two and volume equal to V two. तो हमने दो चीज़ मान लिया, पहले वाले का और सेकंड वाले का। अब क्वेश्चन में जो दिया है उसको लिख लेंगे। From question it is given that, question में क्या दिया है, H one equal to three point six centimetre, जो पहले वाला कोन है उसका height three point six centimetre है, आर वन जो है पहले वाले का रेडियस बेस का वन पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर है और are two equal to जो सेकेंड वाला कोन है उसका radius one point two centimetre है and H two equal to इसको फाइंड आउट करना है सेकेंड वाले के हाइट को। अब देखिए जो पहले वाला कोन है उसी को पिघला के दूसरा बनाया जा रहा है, तो दोनों का वॉल्यूम जो है ना इसमें सेम होगा। तो यहाँ पे लिखेंगे कि both cones volume will be the same. तो V one equal to V two, cone का वॉल्यूम होता है one by three pi R square H, तो पहले वाले का जो वॉल्यूम होगा one by three pi R one square H one equal to हो जाएगा one by three pi R two square H two. तो यहाँ पे देखिए one by three pi one by three pi दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, इक्वल है तो तो एच टू इक्वल टू क्या होगा, R one square H one divided by R two square. अब यहाँ पे देखिए आर वन का वैल्यू पुट करेंगे तो one point six into one point six into three point six divided by R two का वैल्यू पुट करेंगे तो one point two into one point two, यहाँ पे एच वन का वैल्यू थ्री पॉइंट सिक्स है। अब आगे जाके इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए जो डेसिमल इक्वल इक्वल है तो डेसिमल आउट हो जाएगा, तो sixteen into sixteen divided by twelve into twelve. अब इसको कैंसिल करेंगे फोर से, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर फोर जा sixteen into three point six. अब आगे जाके सॉल्व करेंगे तो देखिए हो जाएगा फोर फोर जा sixteen into three point six divided by nine, और थ्री पॉइंट सिक्स को नाइन से डिवाइड करेंगे तो जीरो पॉइंट फोर, और सिक्सटीन को जीरो पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, तो सिक्स पॉइंट फोर सेंटीमीटर हम लोगों को क्या मिलेगा, यहाँ पे हाइट मिलेगा जो सेकेंड वाला कोन है उसका। तो इसके आंसर को यहाँ पे लिख देंगे। So height of new cone equal to six point four centimetre, ये क्या है इसका आंसर है।
सेक्शन सी में क्वेश्चन इलेवन है, factorise x cube minus twenty three x square plus one hundred forty two x minus one hundred twenty. तो इसको फैक्टराइज करना है अपने को फैक्टर थ्योरम से।
इस पॉलिनोमियल का फैक्टराइजेशन करने के लिए रिमाइंडर थ्योरम से सबसे पहले जो वन हंड्रेड ट्वेंटी है उसके जो पॉसिबल फैक्टर्स हैं उसको हम लोग लिख लेंगे। तो देखिए यहाँ पे लिखेंगे कि let P x equal to x cube minus twenty three x square plus one hundred forty two x minus one hundred twenty.
Look for all the factors, सारे फैक्टर को देखेंगे आप वन ट्वेंटी का, तो वन ट्वेंटी के यहाँ पे फैक्टर होंगे plus minus one, plus minus two, plus minus three, plus minus four, plus minus five, plus minus six, plus minus eight, plus minus ten, plus minus twelve, plus minus fifteen, plus minus twenty, plus minus twenty four, plus minus thirty और प्लस माइनस सिक्सटी। यहाँ पे एक फैक्टर और होगा, वो है प्लस माइनस फोर्टी, है ना, क्योंकि फोर्टी थ्री जब भी वन हंड्रेड ट्वेंटी होता है। तो सबसे पहले यहाँ पे वन पुट करेंगे। जब ये वन को पुट करते हैं यहाँ पे तो वन का cube minus twenty three into one square plus one hundred forty two into one minus one hundred twenty. जब इसको सॉल्व करेंगे हम लोग तो हम लोगों को जीरो मिल रहा है। तो अगर p का वैल्यू वन पुट करने पे हम लोगों को जीरो मिल रहा है, मतलब यहाँ पे फैक्टर इसका होगा x minus one, है ना। तो thus x minus one is a factor of p x. इस पॉलिनोमियल का फैक्टर क्या मिला, x minus one. अब लॉन्ग डिवीजन मेथड से हम लोग डिवाइड करेंगे x minus one को जो गिवन पॉलिनोमियल है उससे, x cube minus twenty three x square plus one hundred forty two x minus one hundred twenty से। तो देखिए इसको डिवाइड करने का एक बहुत बेसिक सा रूल है, उसको हमेशा आप फॉलो करिएगा, नहीं तो मिस्टेक हो सकता है। ये जो टर्म है उससे डिवाइड करिएगा जो डिवाइजर है उसके फर्स्ट टर्म को, तो x cube divided by x, x square आ गया। तो एक्स स्क्वायर को सबसे पहले हम लोग क्यूसेंट में लिखेंगे यहाँ पे। तो ये जो एक्स स्क्वायर है उसको फिर मल्टीप्लाई करेंगे जो डिवाइजर है उससे, तो यहाँ पे x cube minus x square मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए साइन चेंज हो जाता है तो ये माइनस हो गया प्लस हो गया, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा। अब ये दोनों यहाँ पे minus twenty three x square और प्लस एक्स स्क्वायर, तो minus twenty two x square हो जाएगा। फिर इसको नीचे उतार लेंगे तो plus one hundred forty two x. अब यहाँ पे देखिए minus twenty two x square को फिर से डिवाइड करेंगे किसके, डिवाइजर के फर्स्ट टर्म से एक्स से, तो यहाँ पे क्या मिला, माइनस ट्वेंटी टू एक्स मिला। उसको यहाँ पे क्यूसेंट पे लिख देंगे फिर से कि माइनस ट्वेंटी टू एक्स और इसको मल्टीप्लाई करेंगे एक्स माइनस वन से। तो जब एक्स माइनस वन से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे minus twenty two x square plus twenty two x आ गया। अभी माइनस का यहाँ पे प्लस हो गया और प्लस का माइनस हो गया, तो कैंसिल आउट हो गया ये दोनों। अब यहाँ पे देखिए plus one hundred forty two x minus twenty two x, इसको सॉल्व करेंगे तो one hundred twenty x minus one twenty. फिर यहाँ पे जो वन हंड्रेड ट्वेंटी एक्स है उसको डिवाइड करेंगे जो डिवाइजर है उसके फर्स्ट टर्म एक्स से, तो यहाँ पे वन ट्वेंटी मिला और वन ट्वेंटी को फिर यहाँ पे क्यूसेंट में लिख देंगे। फिर वन ट्वेंटी को मल्टीप्लाई करेंगे एक्स माइनस वन से, तो one twenty x minus one hundred twenty, तो यहाँ पे पूरा ये जीरो आ गया। तो यहाँ पे जो हम लोगों को क्यूसेंट मिला इसका x square minus twenty two x plus one hundred twenty, ठीक है। तो इसको यहाँ पे लिख लेंगे, देखिए दस x cube minus twenty three x square plus one hundred forty two x minus one hundred twenty equal to एक ब्रैकेट में एक्स माइनस वन और सेकेंड में जो क्यूसेंट है x square minus twenty two x plus one hundred twenty. अब इसको मिड टर्म स्प्लिट कर देंगे। तो मिड टर्म स्प्लिट में क्या होता है कि जो प्लस वन ट्वेंटी है वो मिड टर्म के प्रोडक्ट का वैल्यू होना चाहिए और मिड टर्म का स्प्लिट ऐसा होना चाहिए कि सम करें तो मिड टर्म आ जाए। तो यहाँ पे देखिए minus twelve x minus ten x, तो minus twelve into minus ten करेंगे तो प्लस वन ट्वेंटी आता है, ये हमको जो चाहिए वही। अब इसको आगे जाके सॉल्व करेंगे हम लोग, तो यहाँ पे देखिए एक्स माइनस वन, यहाँ से एक्स कॉमन आ गया तो x minus twelve minus ten common आ गया तो एक्स माइनस ट्वेल्व, इन दोनों में एक्स माइनस ट्वेल्व कॉमन है तो इसको यहाँ पे कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पे x minus one x minus twelve, बाकी क्या बचा एक्स माइनस टेन, वही इसका इस पॉलिनोमियल का फैक्टराइजेशन है।
सेक्शन सी में क्वेश्चन इलेवन का आर है factorise under root two x square plus nine x plus four under root two.
Eleven के आर में जो फैक्टराइज है under root two x square plus nine x plus four under root two, तो देखिए इसको सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग, जो इसका स्टैंडर्ड फॉर्म है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का x square plus b x plus c से कंपेयर करेंगे। तो यहाँ पे देखिए जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है ये यहाँ पे है वो अंडर रूट टू है ना, ये क्या है ए है, और ये बी है जो एक्स का कोफिशिएंट है, और जो कांस्टेंट टर्म है सी वो फोर अंडर रूट टू है। तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट है ए और सी का, उसको मिड टर्म को स्प्लिट करके हमको लाना रहता है। इन दोनों का प्रोडक्ट हो जाएगा root two into four under root two equal to eight. तो मिड टर्म नाइन है तो नाइन को स्प्लिट करेंगे तो एट प्लस वन तो एट वन जा एट है ना। तो इसी प्रकार से हम लोग मिड टर्म को स्प्लिट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, under root two x square plus eight x plus x plus four under root two. अब यहाँ पे एट एक्स को स्प्लिट करेंगे जिससे अंडर रूट टू एक कॉमन निकले, तो यहाँ पे four x into under root two into under root two, क्योंकि under root two into under root क्या होता है अंडर रूट टू टू होता है, तो टू को मैंने यहाँ पे स्प्लिट किया है। और यहाँ पे देखिए वन कॉमन ले लेंगे, x plus four under root two आ जाएगा। और इन दोनों में अंडर रूट टू एक्स को कॉमन ले रहे हैं हम लोग, तो अंदर क्या बचेगा x plus four under root two plus one को कॉमन ले रहे हैं तो x plus four under root two. तो यहाँ पे देखिए x plus four under root two को कॉमन लेना है इन दोनों में, तो यहाँ पे हमने कॉमन ले लिया, यहाँ पे क्या बचा under root two x plus one, यही इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन ट्वेल्व है divide the polynomial three x to the power four minus four x cube minus three x minus one by x minus one. तो इसमें जो गिवन पॉलिनोमियल है three x to the power four minus four x cube minus three x minus one को डिवाइड करना है एक्स माइनस वन से।
क्वेश्चन ट्वेल्व जो है ना वो पॉलिनोमियल में डिवीजन के ऊपर है, लॉन्ग डिवीजन मेथड है। तो यहाँ पे देखिए पॉलिनोमियल को बीच में लिख देंगे जो साइन होता है डिवीजन का उसमें, Three x to the power four minus four x cube minus three x minus one. Divide कर रहे हैं, जो डिवाइजर है वो एक्स माइनस वन है। तो जो रूल है इसके पहले क्वेश्चन में मैंने बताया है कि जो यहाँ पे जिससे डिवाइड करना रहता है उसको यहाँ पे लिख देंगे, पॉलिनोमियल का जो फर्स्ट टर्म है उसको उसको डिवाइड करेंगे जो डिवाइजर है उसके फर्स्ट टर्म से। तो three x to the power four divided by x equal to three x cube. और ये जो थ्री एक्स क्यूब है ना, वही जो क्यूसेंट है उसका फर्स्ट टर्म यहाँ पे होगा, तो यहाँ पे थ्री एक्स क्यूब लिख देंगे। अब थ्री एक्स क्यूब को मल्टीप्लाई करेंगे जो डिवाइजर है एक्स माइनस वन से, तो ये हो जाएगा three x cube into x, तो three x to the power four और minus three x to the power three. तो देखिए दोनों कैंसिल आउट हो गया और ये माइनस का प्लस हो गया, तो minus four x cube plus three x cube, तो माइनस एक्स क्यूब आया और माइनस थ्री एक्स यहाँ पे नीचे आ गया। अब माइनस एक्स क्यूब को डिवाइड करेंगे हम लोग, ये जो डिवाइजर है उसके फर्स्ट टर्म एक्स से, तो minus x cube divided by x equal to minus x square. ये जो माइनस एक्स स्क्वायर है उसको यहाँ पे लिख देंगे। अब माइनस एक्स स्क्वायर को फिर मल्टीप्लाई करेंगे किससे, ये जो डिवाइजर है उससे, तो minus x square into x, तो माइनस एक्स क्यूब और minus one into minus x square, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो प्लस एक्स स्क्वायर, इसका साइन चेंज हो जाएगा तो माइनस का प्लस हो गया, तो यहाँ पे कैंसिल आउट हो गया है, और माइनस थ्री एक्स और माइनस एक्स स्क्वायर, तो माइनस एक्स स्क्वायर बड़ा है तो इसको पहले लिख देंगे, फिर माइनस थ्री एक्स को लिखेंगे। अब देखिए नया जो यहाँ पे टर्म आ गया माइनस एक्स स्क्वायर आ गया, तो माइनस एक्स स्क्वायर को फिर डिवाइड करेंगे एक्स से, इक्वल टू क्या आएगा माइनस एक्स, इसको लिखेंगे हम लोग क्यूसेंट में माइनस एक्स, इसको मल्टीप्लाई करेंगे एक्स माइनस वन से, तो minus x into x minus one, तो माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस माइनस प्लस एक्स, तो यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर और plus x square cancel out हो गया। ये जो माइनस थ्री एक्स है और माइनस एक्स है तो minus three x minus x minus four x हो गया। अरे जो माइनस वन है इसको हम इसके बगल में लिख लेंगे। अब यहाँ पे देखिए माइनस फोर एक्स को डिवाइड करेंगे एक्स से, तो माइनस फोर एक्स और एक्स कट हो गया, क्या मिला अपने को माइनस फोर। तो यहाँ पे जो माइनस फोर है ना उसको फिर से हम लोग लिख देंगे कहाँ पे, जो क्यूसेंट है उसमें, और डिवाइजर से मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए ये हो जाएगा minus four x plus four, तो माइनस का प्लस हो गया तो कैंसिल आउट हो गया, तो minus one minus four equal to minus five, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा hence the remainder is minus five.
Case based question पे आ चुके हैं। केस स्टडी वन है, thirty number question. Mathematics teacher of a school took his ninth standard students to show a temple nearby school. He narrated the facts of temple to students regarding construction. The pillars of a temple are cylindrically shaped. तो देखिए इसमें जो पिलर हैं इस टेम्पल में वो सिलेंड्रिकल शेप में है, ठीक है। मेन चीज़ ये सिलेंड्रिकल के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है।
उसके बाद इसमें बोलता है in each pillar has a circular base of radius twenty centimetre. तो जैसे सिलेंडर में होता है हर पिलर का जो सर्कुलर बेस है उसका रेडियस ट्वेंटी सेंटीमीटर है एंड हाइट टेन मीटर, लेकिन हाइट इसका टेन मीटर है, याद रखिएगा ना, रेडियस ट्वेंटी सेंटीमीटर में है और हाइट टेन मीटर में है, तो दोनों को एक यूनिट में लाना होगा। तो इसमें क्वेश्चन ए है find the volume of each cylinder, कि हमको प्रत्येक सिलेंडर का वॉल्यूम फाइंड आउट करना है।
अब थर्टीन के में देखिए क्या गिवन है, रेडियस ऑफ सिलेंड्रिकल पिलर। जो सिलेंड्रिकल पिलर क्वेश्चन में बताया हुआ है उसका radius r equal to twenty centimetre है और हाइट एच इक्वल टू जो है ना टेन मीटर है। तो देखिए दोनों में अंतर है, ये सेंटीमीटर में है मीटर में है, तो यहाँ पे सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे तो twenty centimetre equal to zero decimal two metre. ठीक, अब वॉल्यूम निकालेंगे इसका एक पिलर का, तो V equal to pi r square h होता है क्योंकि सिलेंड्रिकल शेप में है, तो पाई का वैल्यू रखेंगे three point one four multiplied by zero point two multiplied by zero point two into ten. इसको सॉल्व करेंगे तो टू टू जा four, zero point zero four into ten into three point one four, तो zero point zero four into ten zero point four हो जाएगा into three point one four. इसको जाके सॉल्व करेंगे तो हमको आंसर मिलेगा one decimal two point two five six metre cube. ठीक है, तो ये पहला जो पार्ट है क्वेश्चन का उसका आंसर होगा वॉल्यूम ऑफ ईच सिलेंडर कितना है one decimal two five six metre cube. इसका सेकेंड देखते हैं। सेकेंड में पूछता है कि जो फोर्टीन पिलर्स हैं उसमें कितने कंक्रीट लगेगा, कंक्रीट का मिक्सचर लगेगा करके, तो ये इक्वल होगा फोर्टीन पिलर के वॉल्यूम के, जितना वॉल्यूम होगा उतना मिक्सचर लगेगा। तो उसी को यहाँ पे लिखेंगे कि concrete mixture required for fourteen such pillars equal to volume of fourteen pillars. तो फोर्टीन इंटू जो वॉल्यूम है one point two five six को मल्टीप्लाई कर देंगे, इसको मल्टीप्लाई करने पे आंसर मिलेगा हम लोगों को seventeen point six metre cube. ठीक है, तो इतना मिक्सचर जो है ना seventeen point six metre cube mixture हम लोगों को कंक्रीट का लगेगा फोर्टीन पिलर्स को बनाने के लिए।
केस बेस में क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, an organisation selected two thousand four hundred families at random and surveyed them to determine a relationship between the income level and the number of vehicle in a family. The information gathered is listed in the table below. तो एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसने two thousand four hundred families को रेंडमली सेलेक्ट किया और सर्वे किया यह पता लगाने के लिए कि क्या रिलेशन है इनकम लेवल के ऊपर और नंबर ऑफ व्हीकल जो फैमिली में है उसके ऊपर। तो जो इन्फॉर्मेशन उन्होंने गैदर किया उसका लिस्ट जो है ना यहाँ पे टेबल में दिया हुआ है। तो देखिए जो मंथली इनकम है यहाँ पे वो less than two thousand twenty five thousand है। तो नंबर ऑफ व्हीकल आप यहाँ पे ग्राफ में देख सकते हैं जीरो टेन है, वन वन हंड्रेड सिक्सटी है और टू ट्वेंटी फाइव है, थ्री are मोर जो है ना जीरो है। तो इस टाइप से पूरा टेबल यहाँ पे दिया हुआ है। अब क्वेश्चन देखते हैं कि suppose a family is chosen at random, एक फैमिली को हम रेंडमली चूज कर रहे हैं, find the probability that the family chosen is.
तो हम प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करना है। पहला है earning twenty five thousand to thirty thousand per month and owning exactly two vehicles. तो देखिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से थर्टी थाउजेंड के इनकम वाले फैमिली में एग्जैक्टली टू इनकम ओन करने के जो नंबर हैं वो कितने हैं। तो यहाँ पे देखिए नंबर हैं ट्वेंटी सेवन है ना, ये वाला नंबर होगा ये ट्वेंटी सेवन, क्योंकि ये वाला रेंज जो है ना ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और थर्टी थाउजेंड के बीच में है। इसका भी है earning forty thousand or more per month and owning exactly one vehicle. कैसे फैमिलीज कितने होंगे, उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी होगी जो ओन कर रहे हैं केवल केवल एक व्हीकल, लेकिन उनका इनकम जो है ना फोर्टी थाउजेंड या उससे ज़्यादा है। तो यहाँ पे देखिए फोर्टी थाउजेंड are मोर में एक व्हीकल ओन करने वाले जो फैमिलीज है ना वो फाइव हंड्रेड सेवेंटी नाइन है, ठीक है।
अब इसके में देखिए जो नंबर ऑफ फैमिली सर्वेड है, कितने फैमिलियों का सर्वे हुआ है, टू थाउजेंड फोर हंड्रेड है। और number of families earning twenty five thousand to thirty thousand per month and owning exactly two vehicles. और जो नंबर ऑफ फैमिलीज जिनका अर्निंग जो है ना ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से थर्टी थाउजेंड है और एग्जैक्टली टू व्हीकल्स जो ओन कर रहे हैं उनका जो संख्या है नंबर है ट्वेंटी सेवन है। तो यहाँ पे फार्मूला क्या होता है कि probability of an event equal to number of event, number of favourable event, की जो फेवरेबल इवेंट होता है उसको ऊपर में लिखते हैं और टोटल नंबर ऑफ इवेंट को हम लोग नीचे में लिखते हैं, N E divided by N T. तो यहाँ पे देखिए number of favourable event exactly two vehicles वाला ट्वेंटी सेवन है, इसको डिवाइड करेंगे, जो टोटल नंबर ऑफ यहाँ पे इवेंट है वो है टू थाउजेंड फोर हंड्रेड उससे। तो इसको अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो थ्री से दोनों कटेगा, थ्री नाइन या ट्वेंटी सेवन और थ्री एट या ट्वेंटी फोर, तो इसका आंसर आ जाएगा nine divided by eight hundred, ठीक है। तो जो प्रोबेबिलिटी है कि number of family earning twenty five thousand to thirty thousand per month and owning exactly two vehicles होगा नाइन अपान एट हंड्रेड। अब इसमें आंसर बी में इसका देखिए, आंसर बी में पूछ रहा है कि जिनका अर्निंग फोर्टी थाउजेंड या उससे ज़्यादा हो और एग्जैक्टली वन व्हीकल वो ओन कर रहे हैं। तो यहाँ पे number of families earning forty thousand or more per month and owning exactly one vehicle equal to five hundred seventy nine. तो ऐसे जो फैमिलीज हैं उनका जो संख्या है वो फाइव हंड्रेड सेवेंटी नाइन है, जिनके पास एग्जैक्टली वन व्हीकल है और जिनका अर्निंग जो है ना फोर्टी थाउजेंड या उससे ज़्यादा है। फिर फार्मूला लगाएंगे कि probability of event equal to number of favourable event divided by total number of event. तो यहाँ पे देखिए नंबर ऑफ फेवरेबल इवेंट कितना है, फाइव हंड्रेड सेवेंटी नाइन है और टोटल नंबर ऑफ इवेंट जो है ना टू थाउजेंड फोर हंड्रेड है। ये भी थ्री से कट जाएगा, थ्री वन या थ्री, टू आ गया, थ्री नाइन या ट्वेंटी सेवन और थ्री थ्री या नाइन और थ्री एट या ट्वेंटी फोर। तो क्या मिला हम लोगों को one hundred ninety three divided by eight hundred. तो किनका प्रोबेबिलिटी है जिनका अर्निंग फोर्टी थाउजेंड से ज़्यादा है एक महीने में और एग्जैक्टली वन व्हीकल वो ओन कर रहे हैं।